बॉलूर के दबंग खान सल्मान खान ने कब बनाई अपने एक्स गर्फरेंड इश्वर राय बच्चन की पेंटेंग वाके में हैरान करती है ये बाते लोगों को लेकिन तस्वीर अगर आप देखेंगे तो कि इस तरह सल्मान इश्वर्या की तस्वीर को निहाटते ऐसा लग रहा है मानो उन्हीं पेंटिंग का वो रूप देते न सराय हो भाई वाकई में ये तो सिर्फ अंदाजा है लेकिन काट्रीना कैफ का जो तस्वीर उन्होंने शेर किया था इस फिल्म ताइगर जिंदा है में जिस तरह उनकी खुबसूर्ती को पेश किया गया सल्मान और काट्रीना की चोड़ी जो बॉलोड में हिट स्थाबित होई उस सल्मान और काट्रीना के वीश धोगी का सिलसला कब शुरू हुआ इस बारे में बताना चाहेंगे हम कैसन वार रनबीर का पूर इक ऐसे एक्टर थे जोनोंने कात्रीना कैप के साथ फिल्म अजब प्रेम की घजब कहानी में काम करने के बाद अपने ही कहानी को अजब घजब कर दिया था कात्रीना और सल्मान की कहानी बेहदी खुब स्था चल रहे थी दोनों की चोड़ी रिलेशन्शिप के साथ काफी आगे बल रही थी फिल्म मैंने प्यार क्यों किया के जरी लेकिन फिर काट्रीना रनबीर कपूर की करीब आती गई फिल्मी शूटिंग के बीच और सलमान से उनकी दूरी बढ़ती चली गई सलमान का जो मिस्स खान काट्रीना को बनाने का सपना देख रहे थे वो सलमान काट्रीना की धोके का हो गए शिकार काट्रीना और रनबीर की चोड़ी वेकेशन ट्रिप से लेकर तस्मीरे वारल होने के जरीए अफैर को लेकर खुब जादा चर्चा में रहने लगी फिर किया स सलमान हो गए काटरीना से दूर लेकिन प्यार को नहीं कर पाए वो खत्म दोगे गई बदला तो है जो काटरीना से प्यार तो करते हैं लेकिन शादी के लिए खुद को फिर से रजामंदी नहीं दे पा रहे हैं सलमान अब भैस सोचिये सरा आखिर क्या वजह हो सकती है दोनों सलमान के बीच आज भी रिष्टे में दिवार की दरार की सिर्फर से प्रनवीर के साथ उनकी किसी समय रही नजदी किया ही थी अगर आप भी बनना चाहते हैं एंकर और रिपोर्टर, पीजियो एडिटर, कैमरा मैं या पर स्क्रिप्ट राइडर तो हमें संपस कर कर दो हमें से नजए च्राइडर के आफार, कैया है,